Hello guys, welcome back to the channel General Analysis. जैसा कि हम लोग जानते हैं कि अभी हाल ही में महाराष्ट्र में कुछ पॉलिटिकल चेंजेज हुआ है, जिसमें से बीजेपी और एकनाथ शिंदे के नेतृत्व में शिवसेना ने मिलकर गठबंधन सरकार बना लिया है। और 29 जून की शाम को उद्धव ठाकरे कैबिनेट ने एक बड़ा डिसीजन लिया और औरंगाबाद का नाम बदलकर संभाजीनगर कर दिया। वहीं osmanabad सिटी का नाम बदलकर धाराशिव कर दिया गया। और यदि हम लोग महाराष्ट्र के इन सिटीज़ को मैप में देखें तो ये दोनों सिटीज़ औरंगाबाद वाले रीजन में आता है। वैसे इन शहरों के नाम बदलने का चर्चा काफ़ी पहले से चलता आ रहा था और अभी जब बीजेपी अपोजिशन में थी तो वो शिवसेना को बोल रही थी कि उन्होंने औरंगाबाद के नाम को चेंज करने का अपना वादा पूरा नहीं किया है। वैसे औरंगाबाद के नाम को चेंज करने में शिवसेना को पहले प्रॉब्लम भी आ रही थी, क्योंकि उसने एनसीपी और कांग्रेस के साथ मिलकर सरकार बनाया था और ये पार्टियां इन शहरों के मुस्लिम वोट को निराश नहीं करना चाहती थी। अब यदि हम लोग औरंगाबाद शहर के इतिहास को देखें तो इस शहर का फाउंडेशन स्टोन 1610 में मलिक अंबर ने रखा था, जो कि अफ्रीका से आया हुआ एक गुलाम था। उसे अफ्रीका से खरीद लिया गया और वो मिडिल ईस्ट पहुंच गया और फिर किसी तरह वो इंडिया पहुंचा। वैसे उसने अहमदनगर डायनेस्टी के अंडर सर्व किया और अपने काम के वजह से जनरल के पोस्ट तक भी पहुंचा। और जब इस शहर का स्थापना हुआ था उस समय इसका नाम खिड़की या खड़की रखा गया था और बाद में उसके बेटे फतेह खान ने इसका नाम बदलकर फतेहपुर कर दिया। इसके बाद 1653 में मुगल बादशाह औरंगजेब ने अपने दक्कन अभियान के दौरान इस शहर पर कब्जा किया और इसे अपना राजधानी बनाया और उसी ने इस शहर का नाम बदलकर औरंगाबाद रखा था। वैसे देखें तो तब से ये नाम चलता आ रहा है और अब जाकर इस शहर का नाम छत्रपति sambhaji maharaj के ऊपर रखा गया है, जो कि छत्रपति शिवाजी महाराज के बेटे थे और शिवाजी महाराज के बाद मराठा साम्राज्य के अगले रूलर भी यही थे। उन्होंने 1681 से 1689 तक शासन किया और 1689 में औरंगजेब के द्वारा इनकी हत्या करवा दी गई। अब यदि हम लोग औरंगाबाद के साथ शिवसेना के कनेक्शन को देखें तो 1988 में शिवसेना ने औरंगाबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का इलेक्शन जीत लिया था और उसी समय शिवसेना के सुप्रीमो बाला साहब ठाकरे ने अनाउंस कर दिया कि इस शहर का नाम बदलकर संभाजीनगर कर दिया जाएगा। और आगे चलकर जब 1995 में महाराष्ट्र में शिवसेना की सरकार बनी तो औरंगाबाद कॉरपोरेशन ने एक रिजोल्यूशन पास किया और लोगों से इस शहर के नाम बदलने पर राय मांगा। उसके बाद इस पर कोई खास डेवलपमेंट नहीं हुआ था और अब जाके फाइनली इन शहरों के नाम को बदलने पर उद्धव ठाकरे कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है। अब हम लोग थोड़ा औरंगाबाद में स्थित कुछ इंपॉर्टेंट टूरिस्ट प्लेस को देख लेते हैं। तो इसमें पहला है अजंता केव्स, जो कि यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है और इन गुफाओं में बुद्धिस्ट से संबंधित मूर्तियां और कलाकृतियां हैं और इन गुफाओं की संख्या लगभग 30 है। वैसे इसका निर्माण 2 बीसी से 480 एडी के बीच में हुआ था। अब यदि दूसरे स्थान को देखा जाए तो वो है बीबी का मकबरा, जिसका निर्माण औरंगजेब ने अपनी बीबी दिलरास बानो की याद में करवाया था।
वैसे औरंगजेब को यह मकबरा बनाने का मन नहीं था, लेकिन इसे बनाने का जिद उसकी बीबी नहीं किया था। और यदि हम लोग इस मकबरे को देखें तो यह ताजमहल का ही सस्ता कॉपी प्रतीत होता है। और यहाँ पर जो तीसरा घूमने लायक जगह है वह है एलोरा की गुफा, जो कि एक वर्ल्ड हेरिटेज साइट है और इसका निर्माण राष्ट्रकूट शासकों ने 600 से 1000 एडी के बीच में करवाया था। और यह पूरे विश्व का सबसे बड़ा पत्थर को काट कर बनाया गया एक हिंदू मंदिर है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। और यदि आप लोगों ने वीडियो को पूरा अंत तक देख लिया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा।